हेलो दोस्तों, welcome to our channel WheelsTuber. Maruti ने रिसेंटली एक गाड़ी लॉन्च की इंडिया में, जो है Maruti Suzuki Fronx. तो गाड़ी का जो स्पेसिफिकेशन है बहुत ही इंटरेस्टिंग है और इस गाड़ी ने मार्केट में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट भी क्रिएट किया है। तो आज हम लोग यही समझने के लिए कोशिश करते हैं, अगर आपके बजट 10 लाख के आसपास है और आप कोई नई गाड़ी लेने चाहते हैं तो Maruti Suzuki Fronx आपके लिए एक अच्छी गाड़ी या परफेक्ट गाड़ी है कि नहीं। वैसे तो इस सेगमेंट में मारुति ने नया नया एंट्री किया है। बेलिनो के प्लेटफॉर्म में मारुति ने एक ऐसा गाड़ी बनाया जो दिखने में मिनी ग्रैंड की तरह लगती है।
सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि अगर हम लोग Maruti Suzuki Fronx का बात करें तो उसका ऑन पेपर स्पेसिफिकेशन और ऑन रोड प्रेजेंस दोनों ही बहुत खास लगती है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि एक्सटीरियर लुक तो गाड़ी का अच्छा है ही, और मारुति सुजुकी के नेक्सा लाइनअप का जो प्रीमियमनेस है ये भी आपको इंटीरियर में इस गाड़ी के दिख जाती है। तो ओवरऑल गाड़ी के जो लुक और प्रेजेंस है बहुत बढ़िया है।
और आप अगर फर्स्ट टाइम कार बायर है तो बजट के बारे में जब आप सोचते हैं तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आ जाता है और तब क्रिएट होता है कन्फ्यूजन। अगर हम लोग सुजुकी Fronx के डायरेक्ट कॉम्पिटिटर देखते हैं तो मार्केट में टाटा पंच भी है, लेकिन उसके अलावा भी उसी बजट में बहुत सारे और भी गाड़ियाँ आते हैं। और हमारे पास ऐसे ही लोगों के कुछ कन्फ्यूजन आया है कि लोगों को होंडा अमेज लेना है या सुजुकी Fronx लेना है। तो आज हम लोग यही डिफरेंस को समझने का कोशिश करते हैं और डिसाइड करते हैं कि कौन सी गाड़ी आपके लिए बेहतर है।
वैसे तो हम लोग होंडा अमेज और सुजुकी Fronx की एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन नहीं कर सकते क्योंकि दोनों गाड़ी अलग अलग सेगमेंट के हैं। अमेज एक एंट्री लेवल सेडान है और Fronx एक एंट्री लेवल Micro SUV है, बट दोनों कार्स के कुछ वेरिएंट्स के प्राइस ऑलमोस्ट सेम होने के कारण एक बहुत बड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है बायर्स के लिए। ऑन पेपर स्पेसिफिकेशन अगर देखेंगे तो Fronx के सबसे बड़ा एडवांटेज यही है कि उसमें टर्बो ऑप्शन अवेलेबल है जो अमेज में नहीं है। अगर डायमेंशन की बात करें तो लेंथ में दोनों गाड़ी सेम है, बट विड्थ और व्हील बेस में Fronx के जो डायमेंशन है वो ज़्यादा है, यानी कि गाड़ी अंदर से आपको ज़्यादा कंफर्टेबल फील होगी। अमेज के टायर प्रोफाइल 175 सेक्शन का है, जहाँ पे Fronx में 195 सेक्शन का है, तो हाई स्पीड में ड्राइव करते हुए Fronx में आपको ज़्यादा कॉन्फिडेंस महसूस होगा। दोनों गाड़ी के बेस्ट सेलिंग मॉडल का बात करें तो we x petrol amaze की और डेल्टा प्लस Fronx की ऑलमोस्ट सिमिलर प्राइस है और वहीं पे वो कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाती है। इंजन स्पेसिफिकेशन और पावर ऑलमोस्ट सेम है, बट माइलेज में Fronx आगे है, जो सबसे बड़ा एडवांटेज है इंडियन मार्केट के हिसाब से। अमेज एक सेडान है तो बूट स्पेस ऑटोमेटिकली आपको बहुत ज़्यादा ही मिलता है और अमेज के we x model में फोर्टी टू फिफ्टी थाउजेंड ज़्यादा देके मारुति Fronx के डेल्टा प्लस से आपको cruise control, engine start stop और हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट मिल जाता है, जो एक बहुत बड़ा एडवांटेज है इस प्राइस रेंज में। बट Fronx के टॉप मॉडल में ये सारे फीचर्स आ जाते हैं जो डेल्टा प्लस में मिसिंग है। अब एक मेजर फैक्टर ये है कि मारुति सुजुकी का एक फर्स्ट कार है इंडियन मार्केट में जो कि 5 स्टार है, जहाँ पे अमेज एक 4 स्टार कार है। और मुझे लगता है कि मारुति सुजुकी ने यहाँ पे एक बहुत बड़ा चाल खेला है and this is going to be game changer in Indian market.
तो मुझे लगता है कि अगर आपके बजट 10 लाख के आसपास है तो Fronx city driving, highway driving और थोड़ा बहुत ऑफ रोडिंग के लिए एक बहुत अच्छा पैकेज है। आप ज़रूर इस गाड़ी के बारे में सोच सकते हैं।
दोस्तों ये सारे डिफरेंसेस के अलावा भी फ्रॉन्क्स एक Micro SUV है तो उसके हाइट ज़्यादा है, तो जो एजेड लोग हैं उनके लिए गाड़ी के अंदर बैठना और गाड़ी से निकलना थोड़ा सा आसान हो जाता है। दूसरी चीज़ है कि अगर आप फ्रॉन्क्स में बैठते हैं तो आपका सीटिंग पोजीशन थोड़ा ऊपर होता है, तो आपको बोनेट और रोड दोनों ही दिखता है, तो आप अपने आप को थोड़ा ज़्यादा कॉन्फिडेंट महसूस करते हो वाइल ड्राइविंग। तो मेरी मानना तो यही है, अगर आप फ्रॉन्क्स और एमेज को लेकर कंफ्यूज हो, आपको अगर ज़्यादा बूट स्पेस नहीं चाहिए होगा या तो आपको सेडान का कोई ज़रूरत नहीं है स्पेसिफिकली, तो आप फ्रॉन्क्स के बारे में सोच सकते हैं। Fronx is on paper a better car than Honda Amaze. लेकिन आपको एक प्रॉपर सेडान वाला लुक के कार चाहिए कम बजट में, आपको ज़्यादा बूट स्पेस चाहिए, आप फ्रिक्वेंटली फैमिली के साथ लॉन्ग ट्रैवल में जाएंगे और आपको बूट स्पेस की रिक्वायरमेंट है, तो, तो मुझे लगता है कि अमेज आपके लिए एक परफेक्ट कार है। तो दोस्तों अल्टीमेटली मैं यही कहना चाहूँगा कि कोई भी जो कार है वो परफेक्ट नहीं होती है। आपको कार खरीदना है अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, अपने पसंद के हिसाब से। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिनको जो अमेज है उसके लुक अच्छा लगेगा, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि फ्रॉन्क्स का जो एक फ्रेश लुक है वो लुक अच्छा लगेगा। तो आपको आपके पसंद, आपके बजट और आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से कार खरीदनी चाहिए। तो I hope कि वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग था, आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव था। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक ज़रूर बताना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करते तो हमको मोटिवेशन मिलता है और हम लोग आपके लिए ऐसी और नए नए वीडियोज़ लेके आएंगे। Thank you.